Hello friends, welcome into my channel. कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही यूजफुल वीडियो लेके आई हूँ। तो गर्मियों का मौसम हो गया है और गर्मियों में मच्छरों की समस्या सबके साथ बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से हमें बीमारियाँ बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। तो आज की वीडियो में आप ये देखेंगे घरेलू नुस्खों से कैसे मच्छरों को दूर भगाया जा सकता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। उसके लिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आपको घर पे ही जो आपके पास प्याज है वही लेने हैं और प्याज से ही आप मच्छर के भगाने का ये नुस्खा तैयार कर पाएंगे घरेलू चीज़ों से ही, और बहुत ही कारगर नुस्खा है। एक बार आप, अगर आपने इसको अप्लाई कर लिया तो आपके घर से मच्छर बहुत ही जल्दी दूर भाग जाएंगे और बीमारियों से भी आप बचे रहेंगे। तो प्याज तो हम सब्जी वगैरह में तो यूज करते ही हैं, लेकिन आज इस नुस्खे के लिए भी आप प्याज को यूज करके देखें, एक बार आजमा कर ज़रूर देखें और वीडियो को स्किप ना करें, फुल वीडियो को वॉच करें, तभी आपको इस नुस्खे के बारे में पता चल पाएगा। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हमें प्याज को छील लेना है और प्याज को देखिए, प्याज के हमें छिलके उतार लेने हैं और ये जो प्याज के छिलके हैं इनको ही हमें यूज करना है। प्याज को आप सब्जी वगैरह में यूज कर लीजिए और इसके छिलके हम सारे छिलके उतार लेंगे। आप प्याज के साथ लहसुन भी ले सकते हैं, पर कई लोग लहसुन नहीं खाते हैं तो, और लहसुन में थोड़ी ज़्यादा मतलब महक भी आती है, तो हम, मैं केवल आज के इस नुस्खे के लिए प्याज ही ले रही हूँ। आप प्याज और लहसुन दोनों ले सकते हैं। तो इस तरह से देखिए, जब भी आपको सब्जी बनानी हो या किसी भी रेसिपी में आप प्याज यूज कर रहे हो तो इनके छिलकों को आपको बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। इस तरह से आप देखिए सारे छिलकों को अपने प्याज को छील कर चार पांच प्याज ले लीजिए और इनको छील लीजिए। तो इस तरह से मैं सारों को छील लूँगी। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरी वीडियो पर नए आए हैं तो अगर वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य करें, ताकि आने वाली यूजफुल वीडियो आपको बहुत फ़ायदा दे और इस इन वीडियो से आपके पैसे भी बचेंगे। आपको बाज़ार से महंगे महंगे स्प्रे वगैरह नहीं लाने की ज़रूरत है मच्छरों को भगाने के लिए। तो इस तरह से हम देख देखिए हमने सारे प्याज को छील लिया है और इनके छिलकों को ही हम यूज करेंगे। तो इस तरह इनको आप जो छिलके थोड़े बड़े हैं उनको आप ऐसे छोटे-छोटे साइज़ में काट लीजिए। छोटे-छोटे साइज़ में करने से ये ठीक रहेंगे। तो इस तरह से हमने देखो इनको छोटे-छोटे साइज़ में कर लिया। जो ये प्याज के छिलके हैं इनको हम एक और तरह से यूज कर सकते हैं। आप इसको रात भर पानी में भिगो कर रखिए और सुबह इनको अपने पेड़ पौधों में डालिए। पेड़ पौधों में ये खाद का काम करते हैं। इनके पानी को अगर पेड़ पौधों में डालेंगे तो पानी ऐसे ही इस पानी से आपके पेड़ पौधे बिल्कुल हरे भरे रहेंगे। तो देखिए अब हमने ये पानी ले लिया है और इस पानी में अब हम ये प्याज के छिलके डाल देंगे।
इनको हमें अच्छी तरह से उबालना है और उबालने के बाद ही हमारा ये घरेलू नुस्खा तैयार होगा। तो देखिए अब हम इसे रख देते हैं गैस पर और इसे उबालने से पहले हमें इसमें कपूर भी ऐड करना है। कपूर आप कोई भी ले ले सकते हैं, मैंने ये भीमसेनी कपूर लिया है। तो कपूर जो भी आपके पास हो, जो आप यूज करते हो पूजा में, वही ले सकते हैं। और कपूर का ये भी फ़ायदा होता है, अगर आप सुबह शाम अपने घर में कपूर जलाएंगे तो उससे आपके घर की नेगेटिविटी दूर होगी और घर में सुख शांति का वातावरण रहेगा, प्यार में और घर में प्यार बना रहेगा बच्चों में और बड़ों में। तो इस तरह से आप कपूर को सुबह शाम जब पूजा करते हैं उस वक्त भी कपूर को ज़रूर जलाया करें। तो देखिए मैंने ये कपूर का एक छोटा सा पीस ही लिया है, बस इतना पीस काफ़ी है। इसका मैं पाउडर बना लूँगी और पाउडर बनाकर मैं इसको इसी पानी में डाल लूँगी। कपूर की महक से घर के जो मच्छर और मक्खी है वो बहुत ही जल्दी दूर हो जाएंगे, भाग जाएंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने कपूर कपूर को पाउडर बना लिया है और इस तरह में इसमें पानी में हमें अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेना है। अब मैंने ये गैस पर रख लिया है और इसे मैं तीन मिनट के करीब ही बॉयल करूँगी। तीन मिनट में ये जो प्याज के जो छिलकों का सारा रस है जो इसमें पानी में आ जाएगा। बस इस तरह से देखिए अब ये बॉयल होने लगा है और इसमें चम्मच मार देंगे, जिससे ये कपूर जो हमने डाला था वो इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा पानी में। तो इस तरह से हमें इसे तीन मिनट के करीब अच्छी तरह से उबाल लेना है और उबाल कर फिर हमें इसे ठंडा करना है। बस इसको उबालना अच्छी तरह से है, इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें, तभी ये हमारा ये घरेलू नुस्खा अच्छी तरह तैयार हो पाएगा। तो ये देखिए बिल्कुल अब ये उबल गया है, मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। और देखिए अब ये मेरा ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद अब हम इसे इसमें से जो ये प्याज के छिलके हैं इनको हमें निकाल लेना है और पहले इसे हम अच्छी तरह से थोड़ा सा और मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें कुछ और भी ऐड करेंगे, क्योंकि प्याज और लहसुन अगर हम डालते हैं तो उसकी थोड़ी स्मेल रहती है। तो अगर हम इसमें देखिए मैं इसमें ना शैम्पू ऐड करूँगी, तो शैम्पू का मैं थोड़ा सा ही शैम्पू इसमें डालूँगी, जिससे जब हम इसका इसको स्प्रे करेंगे घर में और उससे ना खुशबू आएगी और प्याज की बिल, बिल्कुल भी महक नहीं आएगी। आप लहसुन भी डालेंगे तो लहसुन से थोड़ी सी ज़्यादा तीखी महक आती है, तो आप चाहे तो लहसुन डाल सकते हैं और नहीं तो आप केवल प्याज के छिलकों से ही इसको बना सकते हैं। बहुत ही कारगर नुस्खा है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें शैम्पू डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से अब मैंने इसको मिक्स कर लिया है। बस इसे मिक्स करने के बाद आप इसको अब इसको छान लीजिए। तो इसे हम एक छलनी की हेल्प से देखिए छान लेते हैं।
तो इसे छानने के बाद आपको ना किसी स्प्रे बोतल में ही इसको डालकर रखना है, ताकि जब भी आपको ये लगे मच्छर है, घर में मक्खी है, तो आप आसानी से इसको स्प्रे कर लें। मतलब दस दस पंद्रह दिन में आपको इसे स्प्रे करते रहना चाहिए। और अगर आपके घर में ज़्यादा मच्छर हैं तो हफ्ते में भी आप इसको स्प्रे कर सकते हैं। जैसे भी आपके घर में मच्छर है उसी अकॉर्डिंग ही आप इसको यूज कर सकते हैं। तो अब मैं इसको किसी एक स्प्रे बोतल में डाल लेती हूँ। देखिए मेरी शैम्पू की बोतल है, तो मैंने इसको धो लिया था और धोने के बाद अब मैं इसको, मैंने इसको फेंका नहीं, क्योंकि स्प्रे बोतल ऐसी होती है कि भी किसी भी चीज़ में हम इसको यूज कर सकते हैं। तो अब इसमें देखिए मैं ये ना छान लूँगी, इसको डाल लूँगी इसमें। और इसके लिए भी देखिए घरेलू नुस्खा जुगाड़ ही है मेरा। आ, मैंने मेरी चाय छानने वाली छलनी थी जो कि टूट गई थी, और इसका ये जो ये ऊपर वाला हिस्सा रहता था, तो इसको मैंने रख लिया था ताकि मैं किसी भी बोतल वोटल में ऑयल वगैरह भी डालूँ तो ये सही तरह से प्रॉपर तरह से डल जाता है। तो इसको मैं देखिए इसमें पानी भी आराम से ये डल गया है। तो इस तरह से कोई भी चीज़ आप भी फेंकने से पहले एक बार ज़रूर सोचें कि हम इसको किस चीज़ में यूज कर सकते हैं। तो मैं तो कोई भी चीज़ आसानी से फेंकती नहीं हूँ, सोचती हूँ पहले कि उसको कैसे हम यूज करें, और बिल्कुल ही यूज नहीं होती तभी ही हमें उसे फेंकना चाहिए, नहीं तो यूज करते रहना चाहिए हर चीज़ को। तो अब ये मैंने देखिए स्प्रे बोतल में डाल लिया है और अब हम इसका यूज करेंगे। तो इसके लिए आपको जहाँ पे भी आपके घर में मच्छर मक्खी है, इससे मक्खियाँ भी भाग जाती है। इसे आप जैसे पोछा वगैरह लगाते हैं उसमें भी आप, उस पानी में भी आप इसको डाल सकते हैं। और देखिए यहाँ पर्दे के पास ये खिड़की वगैरह है जो, यहाँ पर आपको अच्छी तरह से स्प्रे करना है, क्योंकि यहीं से जो खिड़कियाँ होती है ना, यहीं से हमारे मच्छर ज़्यादा अंदर आते हैं। और इस तरह से अगर आप स्प्रे करेंगे तो बिल्कुल भी आपके मच्छर नहीं आएंगे। और मैंने इसमें शैम्पू डाला है, इस वजह से इसमें बिल्कुल भी महक नहीं आ रही है। शैम्पू की वजह से बहुत खुशबू आ रही है। तो बेड के पीछे भी आप इसमें देखिए, बेड के पीछे भी अक्सर मच्छर हो ही जाते हैं, तो यहाँ भी मैं इसमें स्प्रे कर दूँगी तो बिल्कुल भी मच्छर नहीं आते हैं। मैंने भी अपने बेडरूम में इसको स्प्रे किया तो बिल्कुल भी एक भी मच्छर नहीं आया। तो इस तरह से जहाँ पे भी आपके पर्दे वर्दे, जहाँ पे भी आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा मच्छर है, मक्खी है, वहीं पर आप इसको स्प्रे कर सकते हैं। किचन में भी आप इसको हर जगह यूज कर सकते हैं। तो तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, और आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।